तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एग्जाम फीस को सबमिट कर दिया है लेकिन अभी आप किन्हीं कारणों की वजह से एग्जाम नहीं दे सकते हैं तो इससे आपका क्या नुकसान होगा, या फिर आप जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है और आपने एग्जाम फीस सबमिट नहीं किया है और इसके वजह से अभी आपका एग्जाम देना पॉसिबल नहीं है, तो ऐसे में आपका क्या नुकसान होगा, इससे आपके प्रोग्राम के ऊपर आपको क्या इफेक्ट देखने को मिल सकता है, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर आपने जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एग्जाम फीस को सबमिट कर दिया है, आपका हॉल टिकट भी आ चुका है और अभी आपका किन्हीं कारणों की वजह से एग्जाम देना पॉसिबल नहीं है, एक सब्जेक्ट का, दो का, तीन का या फिर जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम फीस आपने सबमिट किया है लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से अभी आप एग्जाम नहीं दे सकते हैं या फिर नहीं देना चाहते हैं, तो ऐसे में ये रहेगा कि आपने जितना भी एग्जाम फीस सबमिट किया है, दो सौ रुपये, आठ सौ रुपये, सोलह सौ रुपये या फिर जितना भी हो, वो सभी आपका वेस्ट हो जाएगा और इसका जो रिफंड है वो भी आपको नहीं मिलेगा और ना ही इसको कहीं पर एडजस्ट वगैरह किया जाएगा। तो सबसे पहला नुकसान आपका यही होगा, एग्जाम देने के लिए एग्जाम फीस को सबमिट कर दिया है, एग्जाम नहीं देते हैं तो आपका पूरा पैसा बर्बाद हो जाएगा। और अब हम बात करते हैं कि आप जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से एग्जाम नहीं देते हैं या फिर देना पॉसिबल नहीं है, तो आप ये जो सब्जेक्ट है इसका एग्जाम फिर कब दे सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल पर अकाउंट को लॉगिन करेंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा एडमिशन वैलिड अप टू। अगर आपका एडमिशन दिसंबर 2024 या फिर उससे आगे तक वैलिड है तो अभी आप जिस भी सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है, जिसका एग्जाम आप किन्हीं कारणों की वजह से नहीं दे सकते हैं, तो वो सब्जेक्ट का एग्जाम आप दिसंबर 2024 सेशन में भी दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एग्जाम फीस सितंबर में दोबारा से सबमिट करना होगा। और यहाँ पर आपका ये भी सवाल रहता है कि आपने जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एग्जाम फीस तो सबमिट किया ही है, साथ ही में असाइनमेंट बना करके भी सबमिट कर दिया है, लेकिन अभी आप एग्जाम नहीं दे सकते हैं, आप एग्जाम देंगे दिसंबर 2024 में, तो क्या उस टाइम आपको दोबारा से असाइनमेंट सबमिट करना होगा या फिर नहीं? तो इसका आंसर है नहीं। अगर आपने अभी असाइनमेंट को सबमिट कर दिया है तो आपको दोबारा से सबमिट नहीं करना होगा, वही वाला असाइनमेंट आपका चेक हो जाएगा। साथ ही में यहाँ पर आपका ये भी सवाल रहता है कि अभी हमने जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एग्जाम फीस सबमिट कर दिया है लेकिन हमारा असाइनमेंट सबमिट नहीं हो पाया है, तो जो असाइनमेंट आपका सबमिट नहीं हुआ है या फिर आपने सबमिट ही नहीं किया है, तो ऐसे में भी आपको यही देखना है, अगर आपका एडमिशन दिसंबर 2024 या फिर उससे आगे तक वैलिड है तो जिस भी सब्जेक्ट का आपका असाइनमेंट अभी सबमिट नहीं हुआ है उसको आप सितंबर में सबमिट कर सकते हैं। और इसके अलावा मान लीजिए कि अभी जून 2024 सेशन का एग्जाम वगैरह देने के लिए आपने एग्जाम फीस को सबमिट कर दिया है और आपका जो एडमिशन है, जब आप यहाँ पर चेक करते हैं तो आपको बताया जाता है कि जो आपका एडमिशन है वो जून 2024 तक ही वैलिड है और आप एग्जाम नहीं देते हैं, तो ऐसे में फिर आपको दोबारा से यानी कि दिसंबर में एग्जाम देने का मौका नहीं दिया जाएगा। अगर आपके पास आखिरी मौका है तो आप एग्जाम को मिस मत कीजिए, यानी कि आपका एडमिशन जून 2024 तक ही वैलिड है, तो इस एग्जाम को आप दीजिए, नहीं तो बाद में फिर आपका पूरा पैसा खराब हो जाएगा और फिर ऐसे में आपको क्रेडिट वगैरह ट्रांसफर करवाना होगा, उसमें भी पैसे लगते हैं और बहुत ज़्यादा समय भी खराब होता है। तो अगर आपके पास आखिरी समय है एग्जाम देने के लिए, आखिरी मौका है, तो इस एग्जाम को आप दीजिए, इसको मिस मत कीजिए। साथ ही में यहाँ पर आपका यह भी सवाल रहता है कि आप जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है, अभी एग्जाम नहीं देते हैं, तो ऐसे में जो आपका प्रोग्राम है अभी एग्जाम नहीं देते हैं तो दिसंबर 2024 में दे सकते हैं, उसके लिए भी आपका एडमिशन दिसंबर 2024 तक वैलिड होना चाहिए। तो ऐसे में जो आपका प्रोग्राम रहता है वो भी लेट कंप्लीट होगा। या फिर मान लीजिए कि अभी आपका लास्ट ईयर है या फिर लास्ट सेमेस्टर है और अभी जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के बाद आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाना था, लेकिन अभी आप एग्जाम नहीं देते हैं, दिसंबर में देते हैं, तो ऐसे में आपका प्रोग्राम लेट कंप्लीट होगा, आपको मार्कशीट वगैरह लेट मिलेगा और आपको डिग्री भी लेट ही मिलेगा, क्योंकि आप जानबूझ के एग्जाम नहीं दे रहे हैं। अगली बार एग्जाम दोगे तो अगली बार ही आपका प्रोग्राम कंप्लीट होगा। साथ ही में यहाँ पर आपका ये भी सवाल रहता है कि मान लीजिए कि अभी आप जून 2024 सेशन में फर्स्ट ईयर का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है, एग्जाम फीस वगैरह आपने सबमिट कर दिया, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से अभी आपको एग्जाम नहीं देना है और आपने ये डिसाइड किया कि आप फर्स्ट ईयर का एग्जाम या फिर फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम सेकंड सेमेस्टर या फिर सेकंड ईयर के एग्जाम के साथ दे देंगे, तो ऐसा होगा या फिर नहीं? तो ऐसा आप कर सकते हैं, लेकिन ऐसे में ये रहेगा कि आपका फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर या फिर फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर का जो एग्जाम है वो क्लैश होगा, यानी कि दो सब्जेक्ट का, तीन सब्जेक्ट का एग्जाम एक ही दिन दे दिया जाएगा और एक ही टाइम में, तो ये आपको खुद ही मैनेज करना होगा, इसमें IGNOU आपकी कोई भी हेल्प नहीं करेगा। और लास्ट में आपको इतना बताना चाहूंगा कि मान लीजिए कि आपने जून 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए असाइनमेंट, एग्जाम फीस वगैरह सब कुछ सबमिट कर दिया है, लेकिन आप एग्जाम नहीं देते हैं, तो जब आप एग्जाम का रिजल्ट आएगा तो उस समय आपका रिजल्ट नहीं आएगा क्योंकि आपने एग्जाम ही नहीं दिया है, लेकिन आपने असाइनमेंट को सबमिट कर दिया है तो आपका असाइनमेंट का जो नंबर है वो तो अपडेट हो जाएगा, लेकिन फिर भी यहाँ पर नॉट कंप्लीटेड ही आपको दिखाया जाएगा। और जब आप थ्योरी का एग्जाम दे देंगे, उसमें पास हो जाएंगे, तो यहाँ पर इस तरीके से कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाएगा। तो यही सब इफेक्ट आपको देखने को मिल सकता है अगर अभी आप एग्जाम नहीं देते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।